टेक्स्ट फॉर्मैटिंग, टेक्स्ट फॉर्मैटिंग क्या होता है, इसके वज़ा से हम लोग क्या कर सकते हैं, किसी भी लिखे हुए चीज का फॉर्मैट, रंग रूप सब तरीके से बदल सकते हैं, उसका रंग रूप खुलिया सब बदल सकते हैं, That's mean कहने का मतलब क्या है That's mean we can इसका मतलब या है कि हम लोग इसमें color add कर सकते हैं क्या कर सकते हैं रंग इसमें डाल सकते हैं Size इसका बड़ा कर सकते हैं और इसका Style भी Change कर सकते हैं और Face देखने में कैसा लगे Bold लगे, Italic लगे किस तरीके से अच्छा लगेगा वैसा हम लोग कर सकते हैं किसी भी Text का It is used to create attractive document ऐसा इसलिए इसको किया जाता है ताकि जो भी document हम लोग बना रहे हों वो document थोड़ा attractive लगे attractive कहने का sense है कि मोहित जो किसी को भी मोहले, ऐसा हम लोग को बनाना होता है, ठीक है इसलिए Text Formatting का हम लोग परियोग करते हैं जैसे कि हम लोग को एक example यहाँ पर दिया हुआ है लिखना है GCA Capital में GCA हजारी बाग हजारी बाग जिस यह हजारी बाग अब इसका चार्ट चीज हमें इसमें एड करना है पहला है कि इसका Size हमें बढ़ाना है और Size कितना करना है 40 तो Size बढ़ाने के लिए यह हम सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर देखें यहाँ पर आएं आएंगे और ऐसा इसको प्रेस करेंगे और नीचे आएंगे और 40 36 40 नहीं है हम लोग 36 या 48 ले सकते हैं तो 48 ले लेंगे ठीक है उसके बाद उसके बाद बोता रहा है कि हम लोगों को जो यहाँ पर हम लोग लिखे हुए हैं इसका कलर भी चेंज करना है तो यहाँ पर जो यह ए दिख रहा है यही होता है font color, हम यहाँ पर A पहले से selected है इसको हम press करेंगे, यह color change हो जाएगा color change हो गया, red हो गया अब, अब next point में हम लोगों को क्या करना है कि इसका जो face है, उसे हमको aerial black करना है, control A से हम इसे select कर लेंगे, और यहाँ पर जाएंगे font के अभी जहाँ size बढ़ा किये थे उसके बगल में left side में जाएंगे और यहाँ से नीचे आएंगे, और यहाँ लिखेंगे हम क्या करना है हम लोगों को aerial black, aerial black करना है लिखेंगे, A, R, I, A, L B, L, A, C, K aerial black, कहीं पर दिखा aerial black यहाँ दिखा, इसको हम click करेंगे हो जाएगा, यह aerial black में हो गया फॉन्ट style को bold करना है यह पहले से ही bold था गया, यह पहले से ही bold था देखो, bold कर रहे हैं, aerial black चुक़्ी है तो aerial black ही, bold रूप में होता है इसलिए यहाँ difference नजर नहीं आ रहा है क्या difference नजर नहीं आ रहा है difference नजर नहीं आ रहा है जैसे कि bold करते हैं हम लोग इसको select करेंगे और अगर bold करते हैं तो difference नजर नहीं आएगा क्योंकि aerial black और रेडी पहले से ही bold होता है, हाँ, दूसरा चीज अगर हम select कर ले, दूसरा font select कर ले तो वहाँ से हम लोगों को ये boldness नजर आ जाएगा, ठीक है control A और bold aerial aerial black है इसको हम पहले font चेंज कर लेंगे ठीक है, ये हो गया, अब इसको हम select करेंगे, और control B करेंगे bold हो गया, ऐसा देखने को मिला, changes देखने को मिला aerial black में हम लोग को बोल्ड नहीं देखने को मिल रहा था, ऐसा इसलिए क्योंकि aerial black already bold होता है, ठीक है clear